नमस्कार मैं हूँ रमेश हांडा आप देख रहे हैं पंजाब के सी टीवी और समय है ट्राइज सीटी अपडेट का सबसे पहले खास खबरे नेगम में परस्ताद पारित हुए बगार ही परशाशन ने बढ़ाई पानी के दरें एक अपरेल से हो जाएंगी लागू पजकुला में सरकारी योजना के लाब के लिए पती को मिर्त बताया जांच हुई तो जिन्दा पाया गया सभी पेंशन दार्कों की जांच क्या देश और चंडीगड में पेट्रॉल एक बार फिर सो रुपे लीटर के पार पहुचा और अब खबरें विस्तार से चंडीगड में पानी की दरें बढ़ गई हैं जो कि एक अपरेल से लागू हो जाएंगी इसके लिए अलग अलग स्लैब बनाए गए हैं प्रशाचन का दवा है कि यह स्लैब पंचकुला और मुहाली के मुकाबले सस्ते हैं आपको बता दें कि नगरनी गम में पानी के बुद्दे को लेकर 29 मार्च को भी पैटक में काफी हंगावा हुआ था यहां तक की हंगामे के बाद इस मसले को लेकर वोटिंग कवाई गे थी और वोटिंग में यह पस्ताब पास नहीं हुआ था लेकिन नगरनी गम और परशाशन के पीछ हुए वचारि मर्ष के बाद इस पस्ताब को पास कर दिया गया और अप चंडिगार में पानी के दर्ञें एक अपरेल से बढ़ जाएगी परशाशन का कहना था कि दस साल से चन्डिगर में पानी की दरही नहीं बड़ी थी जिसकारण यह भी भाग काफी मंदी में और घाटे में जल गा था परशाशन ने एक बार फे दुराया कि दरें भड़ा दी गई हैं जिसके बाद अब शहर में 24 घंटेत पानी सप्लाई करवाने की उनकी घोशना को अमली जामा पहना है जाए पंचकुला में कांगरिस ने आज पुलीस के खिलाफ जम का हंगामा किया यह हंगामा नगर निगम के जेई और कांगरिसी पारशद के बीच हुई जड़ब के बाद कांगरिस पारशदत पर किये गए पुलीस के दर्ज मामले को लेकर किया गया था काबले जिकर है कि नगर निगम कराले में जूनिर एंजिनर रोही सैनी और वाड छे के पारशद पंकज बालमी के बीच ला जगर निगम और फुलीस के खिलाफ जम कर हंगामा किया पंचकूला सेक्टर एक स्थित पंचकूला लगू सचिवाले के बहर सैक्डू की संख्या में कॉंग्रिस नेताओं वाकारेकर्पाओं ने धर्ना परदर्शन किया अर्याना के पूर्व उपमुख्यमंत्री चंदर मोहन के नेतितों में ये धर्ना परदर्शन किया गया इस से धर्ना प्रदर्शन में कालका से कॉंग्रिस विधायक प्रदीब चौधरी और पूर मेयर उपेंदर आलुवालिया सहित कॉंग्रिसी नेता वा कारिकरता मौजूद रहे पाबिले जिक्र है कि नगर निगम कारेले में जूनियर इंजीनिर रोहित सैनी वाड नमबर 6 से कॉंग्रिस पारशद पंकज वालमिकी के बीच लात भू से चले थी इस मामले में पूलिस ने दोनों पक्षों की शिकायत पर एफायार दर्च की थी लेकिन पूलिस ने एफायार दर्च किये जाने के बाद वाड नमबर 6 से पारशद पंकज वालमिकी को गिरफतार किया था जिसके बाद कॉंग्रिस ने पंचकुला पुलिस प्रशासन वा भाजपर सरकार के खलाफ मोट चाख खोलते हुए आज धरना परदशन किया। प्रदशनकारी कॉंग्रिस नेताओं का कहना है कि जूनियर इंजीनियर रोईट सैनी ने कॉंग्रिसी पारशद पंकज वालमिकी को जाती सूचक शब्द कही थे जिस पर S.C.S.P. एक्ट के तहत कारवाई की जाए। साथ ही उन्होंने भाज़ पर सरकार पर आरूप लगाया कि हर्याना के मुख्यमंतरी मनहोरलान ने मामने में दखल देते हुए कॉंग्रिसी पारशद के खिलाफ के इस दर्ज करने और आईपीसी की धारा 307 जोने का दबाब बनाया था। कॉंग्रिस ने आईपीसी की धारा 307 को हटाने की भी मांगी है। अधिकारी की बात सुणने की बिजाए इन पर बढ़क बढ़ा और इनको उक्साने लगा और कहीं न कहीं जो उस दिन की घटना घटी और पुलस प्रशाशन ने जो एक तरफा कारवाई करके उन दोनों पर मुकदमा दर्ज किया गया ऐसे इसी धाराइं लगाएगी जिसमे जमानतनी है और फिर रात को पंकज बजो तीन से साथ लगाने का काम किया वह कहीं न कहीं सत्ता का दुर्प्योग हुआ आज लोगों में इस बात को लेकर बड़ा रोश है कि ऐसे जूटे मकदे बढ़ा जाते हैं क्योंकि वह जो जेही रोहित है उसका आप पता करिए आप सेटी जनल उनके साथ भी हथा पाई हुई मतलब कहीं ऐसे मामले हैं उसका वैवार ठीक नहीं और वह कच्चा है पका भी जेही नहीं लगा हुआ लेकिन उसकी कहीना की सरकार में बहुत बड़ी पहुंच है उसका दुर्पयों करके वह ऐसे काम करके जो जोटे मुकदमे आ करके अचा बनाये गए आज पार्टी के साथ जुड़े कांघर के अन्या सात्यों को भी आज vesик褪ंच को लोग हो या नय संगठन हो सभी ने आके कांघर पी चे समर्चन देने का काम किया और शब्सकार के साथ जो लड़ाई लड़ने का हमारी पार्टी ने फैसर लिया उस और समान हो उसने पूरी लड़ाई लड़ी लेकिन कारवाई एक तरफ होने करके उसने जो उल्टा उसने उकसाया और मुकदमा भी इन दोनों पार्शनों पर लगाया गया और जाती सुच शब्द भी बाँ इस्तेमाल किये गई रात को 307 लगाने का काम किया हमारी यही मांग प्री मनोहरलाल पर पुलीस पर दबाव बनाने और पुलीस पर खलत तरीके से कारवाई करने की आरोफ लगाए हैं ऐसे दीखना होगा कि कांग्रिस के पाश्चत के समर्थन में उतरने के बाद मामले में क्या कारवाई की जाती है पजब किसे टीवी के लिए पंचकुला से पंचकुला के राएपूर रानी कजबे में दो महिलाओं ने पती की मित्यू के बाद बच्चों को मिलने वाले आर्थिक लाब की खातिर अपने पत्यों को मरा हुआ बता कर अपलाई कर दिया यहीं नहीं जब अवेदन किया गया तो उसके साथ पत्यों का मित्यू पर्मान पत्र भी लगाया गया लेकिन इस संबन्ध में जब सोशल वेलफर डिपार्टमेंट ने इन दस्तावेजों की जाच के लिए दिये गे नमबर पर फोन किया तो फोन उन पत्नियों के पती ने उठा लिया जिने उन्होंने मित्क बताया था पत्तियों ने कहा कि वे जिन्दा हैं जिसके बाद आवेदन का राज खुल गया और अब सोशल वेलफर डिपार्टमेंट ने ये गोशना की है कि जितने भी इस योजना के तहट पेंशन धारक हैं सभी के अवेदनों की अब एक बार फिर से जाच की जाएगी वरहाल अभी तक इन महिलाओं पर कोई मामला दरश नहीं हुआ है लेकिन निकट पविश्या में इन पर भी सख्तकारवई की योजना बनाई जा रही है आज के दौर में इंसानियत मरती जा रही है लोग चंद पैसू के लिए किसी को भी मार देती है लेकिन पंचकूला के राइपूर रानी के गाओं नटवाल से ऐसा मामला सामने आ है जिसे सुनने के बाद आपके पैरो तले जमीन खेसक जाएगी यहां सरकार की स्कीम का फायदा उठाने के लिए दो महिलाओं ने अपने ही पतियों को मरा हुआ बता दिया लेकिन सिरफ काग्जों में बता दे हैं कि पंचकूला के राइपूर रानी के गाओं नटवाल में रहने वाली दो महिलाओं ने 32 रुपे प्रती महीने के लिए जिन्दा पतियों को मरा हुआ बता कर सरकार की स्कीम का फायदा उठाने के लिए आवेदर दिया था लेकिन सोशल वेलफेर डिपार्टमेंट ने जब महिलाओं के घरों पार वेरिफिकेशन किया तो एक महिला के पती ने फोन उठा कर कहा कि मैं जिन्दा हूँ जिसके बाद इस फर्जी वाड़े का खुलासा हुआ जिसके बाद विभाग ने फर्जी मृत्यू प्रमान पत्र बनाने के मामले में कारवाई के लिए डीसी और डीएस्पी को लिखा है इसके दो मामले थे इन्हों ने अपने बच्चों के निराशित पेंशन के लिए अप्लाई किया था तो उसमें वागया कि यह जो फैमिली आइडी है प्रिवार पेजान पत्र है उसमें मिलाओ के जो पती का नाम था दुनों दर्शाया गया था तो हमने वेरिविकेशन करने के लिए जैसे उनको पॉन किया तो सामने उनके पती थे उन्होंने बात की तो फिर हमारे संग्यान में आया तो हमने दुबारा वेरिविकेशन की है अपने लेहर पे अभी हम यह जो दस्तावीज है यह जो डिस्टार अथरोर्टी नहीं है और अब और नहीं करने वह तरह दो स्क There. अधर्य पुलिस के लिए का मामला दज करने के लिए कई यह का गया यह जो अभी हम लिक रहें कि तफिश हो की तफिश करोंगे उसके बाद ही there वही मामले में डिस्टिक सोशल वेलफियर ऑफिसर का कहना है कि जुरा में लगाए गए सभी पैंशनों की जांच की जा रही है 32 सो रुपे प्रती महीनी के लिए दो महलाओं ने जिन्दा पतियों को मरा हुआ बता कर सरकार की स्कीम का फायदा उठाने के लिए आवे दिन दिया था जो के बाद मामले में फरजी वाड़ा सामने आने के बाद विभाग द्वारा मामले में कारवाई की बात कही जा रही है बहराल अब देखना ये होगा कि इस मामले में पुलिस द्वारा जाश के बाद और क्या कुछ निकल कर स्तामने आता है और इस मामले में क्या कुछ कारवाई की जाती है चंडिगड में सडकों का हाल बेहाल है लेकिन उन सडकों की रिकार्पिंटिंग जोरो पर चल रही है जो सडकें बिलकुल ही ठीक थी यह मसला उठाया है आम आदमी पार्टी की पार्षद प्रिम्रता ने जिनका ये कहना था कि कई सेक्टरों में सडकों के इतने बुरे हाल हैं कि दो-दो फिटके गटे पड़े हुए हैं लेकिन उन्हें ठीक करने के बजाए परशाशन और निगम शेर की उन सडकों की लीपापोती पर लगा है जहां पहले से ही सडकें बिलकुल सही हालत में हैं उन्होंने कई सडकों का उधारन भी दिया चंडिगर वार्ड नमर 23 से आमादी पार्टी की पाशद प्रेमलता ने शेहर की बदहाल सडकों का मुद्दा उठाया है और वी आईपी एरिया में बिलकुल ठीक सडकों की हो रही रिपेर पर सवाल उठाये हैं पाशद प्रेमलता का कहना है कि चंडिगर के कई इलाकों में यहां तक कि उनके वार्ड में सडकों का बुरा हाल है उन सडकों की और ना तो नगर निगम और ना ही चंडिगर प्रिशासन की ओर से ध्यान दिया जा रहा है लेकिन रौगार्डन सुखना लेक से गौर्णनर हाउस तक जाने वाली सडकों को चमकाया जा रहा है और ये सडक ऐसी सडक है जो पूरी तरह से ठीक है सडक पर किसी प्रकार के कोई गड़ी नहीं है ना ही कहीं से सडक तूटी हुई है बावदूद इसके सडकों को रिपेर किया जा रहा है जबकि शेहर के कई सेक्टरों में जहांपर सडकों को रिपेर करने की ज़रूरत है उनकी और ध्यान तक नहीं दिया जा रहा आप पारशद ने पूछा कि शहर में ऐसा भेदभा पून रवया क्यों अपनाया जा रहा है पारशद ने प्रशासन और नगर्निगम से कहा कि वे चंडीगर की अन्य वाडों की ओर भी ध्यान दे पारशद का कहिना है कि वे अपने वाड में सड़कों की हालत को लेकर कई बार सवाल उठा चुकी है और रिपेर करने की बात भी कह चुकी है लिकिन उन्हें कहा जाता है कि फंड नहीं है जबकि शहर की सही बनी हुई सटकों को फिर से बना कर चंता की पैसे को बरबाद किया जा रहा है बीच में आप मेरे एरिया की हाला देख लो ठाथ त्रके नहीं बनी है वहाँ पर इनके पास लुप तक लगाने के लिए ने सड़क बननी तो बहुत दूरकी बात है मेरे एरिया में सेक्टर 34 में 35 में 43 में तिनों सेक्टर में जाके देखो और खास तोर्षे BBM कलोनियो 34 की तो ऐसी बुरी हाल का है कि कोई भी साइकिल पर पैदल निकलता है तो मुझे जो लगता नहीं है कि हर हफ्ते कम से कम एक केसर चलता है कि जो गिता है या बच्चा गिरो है साइकिल वाला गिरो तो मैं प्रसाशन से पूझना चाती हूं कि वी फाइव रोड जो यह वी आईपी रोड है कि इसक्टों में रहते हैं कि यह जैसे आप जो वी आईपी रोड है उसकी केर करते हैं ऐसे सेक्टों की तरफ ज्यान दिया जाए तो आपका जब कि कुछ बिल्कुल सही सडकों की फिर से रिपेर की जा रही है और यह सब पहली बात नहीं हो रहा है अक्सर ऐसी तस्वीरे शेहर में देखने को मिलती हैं ऐसे में देखना होगा कि विपक्षी पाश्र द्वारा ये मुद्दा उठाने के बाद क्या नगर निगम के अधीन लाने के लिए कि इंडर सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दी है चन्डिगड के तेईसाजार करमचारी को इस नोटिफिकेशन का लाब मिलेगा जिनकी रिटायरमेंट अमर अब आठावन के बजाए साथवर्च हो जाएगी इसका लाब बी और सी के करमचारे को मिलेगा करमचारियों ने इस नोट्रिफिकेशन का स्वाक्त किया है केंद्र सरकार ने चंडिगड में लागू किये केंद्री सेवा नियम एक अप्रेल से चंडिगड के करमचारियों पर नियम होंगे लागू बीते दिनों चंडिगड पहुचवे केंद्रीयों ग्रह मंत्रिया में श्चाहा ने करमचारियों के लिए की थी घोशना नियम लागू होने से करमचारियों को मिलेंगे कई फायदे अब चंडिगड की करमचार्यों को केंद्रियो него के आधीन लाने के लिए केंद्र सरकार रहे नोटिफिकेशन चारी कर दिया है चंडिगड के 23,000 करमचार्यों पर एक अप्रेयल से ये नए नियम लागू हो जाएंगी केंद्र ने इसमामले में पंजाब सरकार के विरोध को दरकिनार कर दिया है पिछले रविवार को ही केंद्र ग्रहमंत्रिय में शाह ने इसकी घोशना की थी चंडिगड के करमचारियों पर अभी तक पंजाब सिविल सर्विस रूल्स लागू होते थे पंजाब सर्विस रूल्स के मताबिक 58 साल में रिटार्मेंट होता था अब इन करमचारियों को 2 साल और मिलेंगी इसी तरह क्लास 4 में रिटार्मेंट की उम्र साथ साल से बढ़ा कर 62 साल हो जाएगी नियम लागू होने से टीचर्स को भी फायदा होगा चंडिगड में टीचर्स की रिटार्मेंट एज बढ़ जाएगी नॉर्मल कॉलेज में रिटार्मेंट 58 के जगह 65 साल में होगा वहीं टेक्निकल कॉलेज में टीचर्स साथ के बजाए 65 साल में रिटार होगे इन नियम उसे सेलरी में भी बढ़ातरी होगी करमचारियों की सेलरी में 800 से 2400 रुपे तक की बढ़ोतरी होगी वहीं अब साथमा वेतन लागू होने से भी उनकी सेलरी 10 से 15 प्रतिशत बढ़ जाएगी पहले हर आदेश के लिए चंडिगड की करमचारियों को पंजाब सरकार पर निर्भर रहना पड़ता था लकिन अब इस से नोटिफिकेशन के लागू होने से केंदर जो भी नोटिस जारी करेगा वे करमचारियों के लिए सीधे लागू हो जाएंगे डेरा सच्चा सौदा के परमुख गुर्मी तरामरहीम के बेद्गी मालमे को लेकर उनके वकील ने आज़ चंडिगड में एक प्रेसवार तब लाई उनके एड़ुकेट जितनर खुराना और डेरा सच्चा सौदा के परवक्ता का ये बयान आया है कि डेरा सच्चा सौदा परमुख पर लगाय जारे बेद्गी के अरोपनी रधार है उन्होंने कहा कि यह कांग्रेस की एक साचिश थी क्योंके कांग्रेस यह देख रही थी कि डेरा फॉलवर्स की संख्या लगातार बढ़ रही है और उन्हें डर था कि कहीं गुर्मी तराम रहीम राजिती में ना आ जाए इसलिए उन्होंने गुर्मी तराम रहीम को बेद्गी मामले में फसाने की कोशिश की वकील का ये कहना था कि सी बियाई ने इस मामले की तीन साल तक जाँच की लेकिन कोई भी तथ्यसामने नहीं आया जिससे की डेरे पर कोई आरोप लगाजा सके लेकिन जब तुबारा से सी बियाई से जाँच ली गई तो डेरा फॉलर्स को इसमें अरोपी बना दिया गया और साथ ही साथ गुर्मी तराम रहीम पर भी अब सिंगा जाकशने की तयारी की जा रही है जो की गैर करूनी है सतकार योग पवित्तर शिरी गुरू गर्ण साब के जो पावन अंगों की बेदवी की घटना हुई 2015 में जो की अती निंदनिय है और उसमें एक साजिश के तहट राजनी तिक शड्यंतर के तहट पुजे गुरू संत गुरमेत राम रहीम सिंग जी इंसा जी का जो नाम रंजिश के तहट साजिश के तहट इन्वाल किया जा रहा है उस मसले पर आज की ये प्रैस्पोन आफेंस हम तेरस अच्छा सोधा की तरफ से करने चाहरे हैं सबसे पहले तो तेरस अच्छा सोधा की तरफ से हम समुचे समाज को और समस्त अधर्णिय सिक साथ संगत को ये विश्वास दिलाना चाहते हैं कि इस बेदमी के मामले से पुझे गुरुजी का किसी परकार का कोई लेना देना नहीं है किसी परकार का बेदमी कर्माने में उनका कोई हाथ नहीं है ये सिरफ पिछली सरकार के त्वारा राजनितिक शेडियंतर के तहट पुझे गुरुजी को इसमें फसाने की साजिश की जा रही है और देरा सच्चा सोदा और पुझे गुरुजी ने सदा से ही आपसी भाईचारे का संदेश दिया है और सभी धर्मों का सम्मान किया है देरा सच्चा सोदा एक सरव धरम संगम है जहां सभी धर्मों का आदर सतकार सम्मान करना सिखाया जाता है बेयद भी करना तो बहुत दूर की बात है उसकी कलपना भी पुझे गुरुजी द्वारा या डेरा सच्चा सोदा की सासंगत द्वारा नहीं की जा सकती मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा पीछे भी गुरुजी की का ब्यान आया था एक चिठी के माद्यम से तो गुरुजी ने उसमें भी फरमाया था कि बेयद भी करना तो बहुत दूर की बात है अगर कोई व्यक्ति किसी की निंदा भी करता है किसी धरम की किसी व्यक्ति की निंदा भी करता है वो भी डेरा सच्चा सोदा का अन्यवाई नहीं हो सकता तो बेदभी तो एक बहुत गिनोना अपराद है तो आज इसी मसले पर हम आपके समक्ष पहुँचे हैं और पुझे गुरुजी का जैसा मैंने आपको बताया है कि बेदभी में किसी परकार का कोई हाथ नहीं है हम ये चाहते हैं कि इस मामले की पूरन ते निस्पक्ष जाच हो चाहे वो कोई भी करे लेकि निस्पक्ष जाच होनी चाहिए किसी के दवाब में आकर इस जाच को अंजाम ना दे क्योंकि जो असल दोशी हैं वो अभी तक बहारी गुम रहे हैं ये जास अजनसियों का काम है कानून का काम है असल दोशीयों को पकड़के सामने लाया जाए और दूद का दूद पानी का पानी किया जाए और मैं समत समाज से एक ये भी अपील करना चाहूंगा कि जो ये बेदभी का मामला है ये लोगों की धार्मिक भावनों से जुड़ा हुआ मामला है इस पर किसी भी परकार की कोई राजनिती नहीं होनी चाहिए इसको राजनिती रूप ना देकर हम सब मिलकर असल दोश्यों को सामने लाने का काम करें मीडिया के मादम से देखो मीडिया का भी बहुत बड़ा योगदान होता है एक सच्चाई लोगों के सामने रखने के लिए तो मैं मीडिया के साथियों से भी अन्रोज करता हूँ जहां भी उन्हें हमारी जुरुत बड़े जहां भी आपको लगे डेरा सच्चा सोदा आप लोगों के साथ खड़ा है जहां भी आपको लगता है हम आप लोगों के साथ खड़े हैं लेकिन आप भी हमारी मदद कीजिए कि क्योंकि ये बहुत मंद बागी गटना हुई है जो पवित्र शिरी गुरु गरण साब जी की बेद भी हुई है तो बहुत मंद बागी गटना है हम पूरी तरह से इसकी घौर निंदा करते हैं और असल दोश्यों को सामने लाने के लिए आप सभी इसमें हमारा सयोग करें हम सब मिलकर असल दोश्यों को सामने लाएं क्योंकि जो पवित्र शिरी गुरु गरण साब है वो पूरे समाज को पूरे संसार को पूरे वर्ड को परकाश देता है तो ये सभी के लिए उतना ही अधरनिये है ये नहीं कि सिर्फ पंजाब की सासंगत या पंजाब के लिए पूरे विश्व के लिए ये बहुत मंद बागी गटना है जो ये हुई है चैतर नवरातर के दुरान माता मंसा देवी के धर्शन करने वाले शर्ध हल्वों को वहां पहुंचने में किसी तरह की दिक्कत ना हो इसका इंतजाम पंजाब प्रशाशन और हर्याना रोडवेज ने किया है यहां हर्याना रोडवेज की बसें विभिन रूटों पर हर रोज 120 चकर लगाएंगी जबकि साथवें और आठवें नवरात्रे में इन बसों के चक्रों के संख्या 150 तक पहुंच जाएगी इसके जानकारी विधान सभा अध्यक्ष और पंचकुला के विधायक ग्यान चंद गुपता ने यहां पतरकारों के साथ बाचित करते वे थी उन्होंने कहा कि 30 माच तक चैतर नवरात्रे की सबी तैयारियां पूरी करनी जाएंगी जिसके दिशानर देश चारी किये जा चुके हैं वहीं यहां के दुकानदार भी इस बार काफी प्रसंद हैं क्योंकि पिछले दो वर्षों से कोविड के कारण माता मंसा देवी मंदिर में परसाद चड़ाने की मनाई थी लेकिन अब परसाद भी चड़ाया जाएगा और घंटे भी बजेंगे इसके बाद दुकानदारों म अब एक रहात की सांस ली है लेकर 10 अप्रेल तक 4 नवरात्री के दोरान लाखों की संख्या में श्रंधालू पहुंचेंगे। अरे मैं समझता हूं के हिंदूओं का सबसे बड़ा परव है। और माता मंसा देवी जो सिद्ध पीठ है। पूरे उत्रक्षित्र में सबसे बड़ी सिद्ध पीठ है। लाखों की शंख्या में सरधालू माता मंसा देवी के दर्शन करने के लिए यहां आती है। उन सरधालू को किसी परकार से कोई असुधा ना हो तकलीफ ना हो परिशानी ना हो उसके लिए जो माता मंसा देवी शाइन बोर्ड के सबी अधिकारी हैं। हमारे जो बोर्ड के सबी मेंबर्स हैं उनकी अलग अलग हमने ड्यूटियां लगाई हैं। और हर रोज वहां ये सारे मेलों के मेले के दौरान हर परकार से सुपरवीजन होती रहेगी। चाहे वो सफाई की विवस्ता है, सेक्यूरिटी की विवस्ता है, खाने पीने की विवस्ता है वहां पर। इसके लिए हमने सभी अधिकारीयों को जो भी भीन डिपार्टमेंट से हम सब को निर्देश दी हैं। कि ये दस दिन जो हैं वो पूरी तरह से स्तर्क रहें। तो कोविट के बाद पहली बार इतने बड़े स्तर्क हो है लोगों के आने के उमीद है। आईए देखें ये बात बिलकुल आपने कहा कि कोविट के पस्चाथ खुले तोर पर ये पहली बार नवरात्रों का मेला युजित हो रहा है। इसलिए बहुत ज़्यादा रश भी रहने की संभावना है, ज़्यादा यात्रियों के ज़्यादा सध्धालियों के आने की संभावना है, तो उसी दिश्ट्री से हमने अरेंजमेंट के। जंख्या में लोग माता के दर्शन करने पहुंचेंगे, जिससे उनके दुकानों में भी विक्री होगी और वे अपने परिवार का गुजारा कर सकेंगे। माता के अंदरूप सारे कारियों होंगे। देखो अकर सरदालू आते हैं तो अटोमेटिकल यह हमारा माता की दया से गुजारा सही हो जाएगा। लेकिन दो साल से बड़े परिशान रहे, करोना के बज़े से बड़े लोगों की जिनकी किष्टे थी वो भी रुक्य पड़ी है, घर के काम भी रुक्य पड़े हैं। लेकिन आज तो आपके चेहरे पे खुशी है, अभी से आने शुरू हुए है। माता की किरपा है, इसके बात ने थोड़ा थोड़ा करोना हम ने भी कंट्रोल किया, सरकार ने भी कंट्रोल किया। बहुत खुशी है, दो साल के बाद मिला आएगा माता का बहुत जबरदस्त हाँ जी आपका घर पर वार भी चलेगा। बाकी बहुत बड़ी आजी, बहुत अच्छा काम रहेगा। आपका परशाद भी खुब भी केगा। क्या कहेंगे फिर इसके बारे में। आपके चेहरों पे वो आंसु भी देखे जा रहे हैं। दो साल के दुखके आंसु वो आज महा माई के आशिरवास से दो रोएगे। चैतर नवरात्रों को लेकर श्रद्धालों को किसी भी तरह की परिशानी नहों। इसको लेकर सभी दिभागों ने तयारियां पूरी करना शुरू कर दिया है। श्रद्धालों के लिए रोडवेज की बसों की तयारियां अभी से शुरू हो चुकी है। वहीं श्रद्धालों को किसी भी तरह के परिशानी नहों। इसका भी खास ध्यान रखा जाएगा। पंजब केसु टीवी के लिए कुलदीब कुमार की रिपोर्ट पंजब और हर्याने के बाद अब चंड़ीगर मे भी पेट्रॉल के दाम सो रुपे पति लीटर के पार पहुँच गए हैं। बुद्वार को बढ़े रेटों के बाद अब चंडीगर में पेट्रॉल का रेट सो रुपे बयालीस पैसे प्रति लीटर हो गया है वहीं डीजल के दाम भी बढ़ गया है जो की 86 रुपे के पार पहुँच गया है यानि कि 86 रुपे 73 बैसे लीटर आपको डीजल अब चंडीगर में मिलेगा पिछले एक सब्ता में ही 17 प्रति लीटर पेट्रॉल के दाम चंडीगर में बढ़े हैं और उमीद यह चताई जा रहे हैं कि आने वाले कुछ और तीन पेट्रॉल के दाम लगातार पढ़ेंगे जो की 110 रुपे के पार पहुँचते हैं पंजाब और हर्यान के बाद चंडीगर में भी पेट्रोल के दाम 100 के पार पहुच गए हैं डीजल के रेट में भी बढ़ोतरी दर्श की गई हैं पेट्रोल के रेट में 6.20 रुपे बढ़ोतरी हुई है तो वहीं डीजल के रेट में 5.88 रुपे बढ़ोतरी दर्श की गई हैं 22 मार्च से लेकर 30 मार्च के बीच पेट्रोल और डीजल के रेटों में बढ़ोतरी दर्श की गई हैं एक मार्च को पेटरोल के रेट 94.2 руки प्रति लीटर था, जो अब बढ़ कर 100.42 руки प्रति लीटर पहुँच किया है。 इसी प्रकार डीजल 80.90 रूपे था जो की अब 86.17 руки प्रति लीटर पहुँच किया है. पेट्रोल और डीजल के रेट में हुझे इस बढ़ोतरी से मध्यम वर्ग बेहत परिशान है ट्रांस्पोर्ट से जुड़े लोग समेत अन्यकाम धंदों से जुड़े लोगों को भी पेट्रोल और डीजल के रेट बढ़ने के चलते दिक्कतों के सामना करना पर रहा है पेट्रोल की जादा खपत होने के चलते पेट्रोल पंपो पर भी भीड है वहीं घरेलू गैस सिलेंडर के रेच में भी पचास रुपे की बहुत्री की गई थी पंजाब केस्टीवी के लिए चंडिगर से भगवत सिंग रिपूर्ट मिस यूनिवर्स हरनाज संदू का पंजाब पहुंचने पर भरपूर स्वागत किया गया इससे पहले उन्होंने यहां चंडिगर में पतरकानों से बाचित की और अपने मिस यूनिवर्स तक के सफर के विशे में जान करी थी उन्होंने पंजाब के मुख्या मंतरी भगवंत मान से में मुलाकात की दुन्या भर में भारत का नाम रोशन करने वाली मिस यूनिवर्स हरनाज कोर संदू लगबग 6 महीने बाद चंडिगर आई है 22 वर्षिये इस मॉडल को देखने के लिए हर कोई बेकराट था इससे पहले हरनाज एक ही दिन मिस दीवा के लिए शहर आई थी हरनाज कोर संदू ने पंजाब के सियम भगवंत मान से उनके सरकारी आवास पर मुलाकात की मुख्यमंत्री ने उन्हें 21 साल बाद मिस यूनिवर्स का खिताब भारत वापस लाकर देश को गौरवान वित करने के लिए बधाई दी चंडिगर में पत्रकारों से बात चीत करते हुए हरनाज कोर संदू ने बताया कि उनके परिवार और दोस्तों का उनकी सफलता में पूरा सहयोग रहा है इन सभी के सहयोग से वो आगे बड़ी है इस वरान उन्होंने अपने सफर के बारे में भी बताया आपको बता दे कि मिस यूनिवर्स बनने के बाद हरनाज कोर संधू घर आये बिना ही लंदन चली गई थी कुरोना की तीस्वी लहर के कारण वो होली पर पहली बार मुंबई और उसके बाद दिल्ली पहुंची थी में भाग लेने के बाद घर आई है वही हर नाज 31 मार्च को माथा टेकनी के लिए परिवार्त के साथ हर मंदर साहिब अम्रित सर्जाएगी I think our CMs are seeing this well, I'm really looking forward I'm looking forward to what I can do to Punjab It's unlimited and there are so many things regarding drugs, menstrual equality and women empowerment we can do so many things definitely I need you guys to support मैं भिल्सी आम मैं सवते पपर ते चोले पुड़े मैं खाने सागी हम पर इदिन पुर्द इंक बोल्य निफ था पिशाद चल्डिकर्ण में नहीं खोल एक चल्डिकर्ण में जाए घीक फुल्या है चल्डिकर्ण में दूता है नहीं नहीं सेटर्टरी एक स्क्राइब करते हैं दुट पर बारी नियुटा है टाते हैं आरा। मैंचे नियुट गुटेशन इस पिर रोड़ों युटेशिटेजिए करना चाहते हैं वे अंगा है कि इससा बहुत नियुटेशनी है मैं सिर्फ इने साथ की दिवा, मुझे स्टेज देख पुछा दा और मुझे जवाब भी देना है तो वो मेरे अदर आग चली कि मैंने अपने आपको अपने आप से प्रूफ करना है कि I was wrong, कि मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, मेरे अंदर कॉंपिनस नहीं करने के लिए, मेरे अ thisка laying मेरा क्पना है, मैं लिए में यह सूच के नहीं कर दूफ के मैं taught कि मैं मिसीन गोजआ है नहीं करती है मैं यह सूच के नहीं कर देख कि I am my own competition और मैं इनने अपने आप से जीतना है और अपने आपको हरानाई की नहीं, वह हरनास चेंज हो चुग है, उसने ही अपने प्रेडिया से जीखा है, वह आगे बढ़ चुकी है, और जब तक नहीं अपने आप इंपावर नहीं करोगी, तो मैं लोगों को कैसे इंपावर नहीं करोगी? So I think it starts from within. I think Punjab, which is a very deep problem with drugs, तो यसे योगी कारे सिगे, सर नहीं कावी एपने अपने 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 पन्जाब दिस्कास केती है, so I am really looking forward, कि किदा मैं सर्ता साथ दे सका, अपने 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 पन्जाब नहीं कर सका, पन्जाब नहीं कुछ खास कर सका, तो मैं पन्जाब नहीं आपको बता दे कि पिछली साल हरनास कौर संधू के सर पर मिस्स युनिवर्स का दाज सजा था, इससे पहले वे मिस्स डीवा युनिवर्स भी रह चुकी है, हरनास मूरूप से गुर्दासपूर की रहने वाली है, फिलहाल वो अपने परिवार के साथ खरण में रह रही है, पंजवाब केसरी टीवी के लिए भगवत सिंग की रिपोर्ट के लिए और नया जानकारियों के लिए आप बने रहें, बंजवाब के सिट्री टीवी के साथ हम फिर आजिर होंगे ट्राइ सिट्री अपडेट लेकर, तब तक के लिए रहें मैं इशाना को पुरी टीम के साथ दीजे जाज़त, नमस्कार. झाल झाल